असलालेकूम, बच्चो दुनिया में जो आर्ट की दुनिया में जो बहुत ही बड़ा नाम है, चाहे किसी को आर्ट से, पेंटिंग से, स्कल्प्चर से कोई दिल्चस्पी हो या ना हो, लेकिन सब ने ये जो आर्टिस्ट जिनके बारे में मैं आज आपको बता रही हूं, इन का नाम सब जानते हैं, मैं ये बात बहुत वसूख से कह रही हूं, ठीक है, अच्छा, तो ये हैं पेबलो पिकासो, देख रहे हैं आप, और ये किताब जो है ना, ये आर्ट फॉर चिल्रन, ये खास तोर पर आपके लिए लिखी गई है, जी, तो पिकासो जो है, ये स्पे इनके रहने वाले थे, वो पैदा हुए थे, स्पेन का एक शहर मलागा उसमें, और ये 1881 की बात है, 1881, 25 अक्तूबर को ये पैदा हुए, अच्छा, इनके, इनका कहना ये था, कि अगर ड्रॉ करना है ना, तो अपनी आखे बंद करो, और गाना गाओ, और फिर ड्रॉ करो, और देखो कितना मज़ा आता है, अच्छा, और दूसरा, मतलब जाहर है अपनी जिन्दगी में, उन्होंने बहुत सारी बाते की हैं, लेकिन उनका कहना था, कि जो ड्रॉइंग है, वो बिल्कुल ऐसा है, कि जैसे अगर आप लोजाना ड्रॉइंग करें, तो जैसे आप डा पानी की, पेबलो, पिकासो, जो इन्होंने खुद अपना सेल्फ पोट्रेट जिसको कहते हैं, खुद जो अपनी तस्वीर जब बनाते हैं, तो पिकासो के वालिद भी पेइंटर थे, और टीचर थे, आर्ट टीचर थे, उनकी वालदा बहुत जहीन और हाजर दिमाग, खा जहन और जिस तरह के लोग होते हैं, वालदेन हमारे, तो अकसर ऐसा होता है कि बच्चों को, में भी ये खुसूसियात होती हैं, तो पिकासो को पुदरत ने बहुत अच्छी आँखें, ऐसी आँखें दी थी जो वो हर चीज़ को बहुत परकते थे, देखते थे, अब्जर बहुत बड़ा दिल, कुशादा दिल, जिसमें जिन्दगी से महबत और पुदरत से महबत भरी हुई थी, और फिर हाथ, क्योंकि ऐसे हाथ जिन से वो ड्रॉइंग कर सकें, पेंटिंग कर सकें, तो ये सारी चीज़ें मौझूद थी, अच्छा, उन्नी सो एक में जब ये दिलके थे, तो मैं एक आपको पेंटिंग इनकी दिखाती हूं, और दगूर में इसका नाम है, यानि अच्छा जो खाना, जो लोग पसंद करते हैं, बहुत अच्छा खाना, अब इसमें ये देखें, ये बच्ची है, ये देख रहे हैं बच्ची की तस्वीर है, और वो प तो उसकी गर्दन की गिर्द जो नापकिन लिप्टा हुआ है, और ये जो टेबल है, टेबल क्लोथ है, ये जिस तरह से बना हुआ है, और फिर ये जो उसके कपड़े हैं, उसके जो फोल्स हैं, तो ये तकरीबन ये वो वक्त था, जब तीन साल तक पिकासो ने नीला रंग जो है, वो बहुत इस्तेमाल किया, तो ये उनका ब्लू पीरियट कहलाता है, ठीक है, और पिकासो को बहुत पसंद था, बलके उनके बहुत सारे दोस्तियां की थी ऐसे लोगों से, जब सर्कस वो देखने जाते थे, और सर्कस में जो लोग काम करते थे, तो उनको बहुत उ तोर पे भी इस्तेमाल किया, बनाया, अच्छा, और ये तस्वीर जो है, ये है, 1905 में उन्होंने ये पेंटिंग की थी, ये देखे, ये जो एक बड़ा लड़का, एक छोटा, लगता ऐसा है कि जैसे दोनों भाई हो, मिलते जुलते से लग रहे हैं, और ये उनके साथ उन वाले ने, आप उने देखा, ये हारलिक्विन, यानि जो कपड़े के टुकड़े जोड़ जोड़ के, जैसे हमारे हैं रिलिया बनती है, बस ऐसे ही समझ लीजे, और दूसरा जो छोटा लड़का है, उसने एक्रोबैट्स जो सूट पहनते हैं, टाइट वाला के, जिससे व मुक्तलिफ कर्टब दिखाते हैं, तो वो पहना हुआ है, और ये इन्हों ने, ये जो ब्लू पीरियट जो था उनका, ये उस जमाने की तस्वीर है, जब बनाई है, जब वो खतम हो रहा था, और उनका रोज पीरियट, यानि सुर्ख रंग का जो पीरियट था, वो ले गए, फ्रांस मोव हो गए, ये एक और तस्वीर में आपको दिखाती हूँ, यंग गर्ल ऑन बॉल, और ये भी वोई सरकस के लिए ये जो लड़की है, उसकी ट्रेनिंग हो रही है, उसका ट्रेनर साथ बैठा हुआ है, और वो इस बड़ी सी गेंद पे देखिए, बैल और उसका बच्चा उसके कंधे पर और एक छोटा लड़का साथ चल रहा है, कुटा भी है, तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, लेकिन ये सब एक माहौल पैदा कर रही है, कहां वो लड़की खड़ी है, उसके आसपास क्या हो रहा है, है ना, अच्छा, और फिर पिकास का एक वो जो क्यूबिस्ट पीवियट था, तो वो यानि ऐसा था कि कभी उन्होंने उस स्टाइल में तस्वीरे बनाई, फिर छोड़के, फिर किसी और स्टाइल में फिर दुबारा आ गए, तो ये उसकी एक मिसाल है, जो मैं आपको दिखाना चाहरी हूँ, ये देखिए, ये बड़ी मशूर पेंटिंग है पिकासो की और आप कहेंगे कि ये बड़ी अबस्ट्राक्ट है, तजरीदी है, बिल्कुल सही है, इसका नाम है तीन मौसिकार, थ्री मौसिशन्स, ठीक है ना, तो इन तीनों की जो शकले हैं, जो कपड़े हैं, जो इनका जिसम है, आप मा मुक्तलिफ हैं, और ये नजर आ रहे हैं, ये उनके पैर भी देख रहे हैं, टांगे देख रही हैं, अच्छा, तो ये जो तरीका है, क्यूबिजम, उसके बारे में आप पढ़िएगा, मैंने आपको इंप्रेशनिजम के बारे में, वैंगौ के बारे में बताया था, पिक पेंट किया, और एक ये है, 1922 में बनाई हुई पेंटिंग, उनकी ये देखे, मा और बच्चे की, और ये ऐसा लगता है, कि ये मा और बच्चा जो है, कुरसी पर बैठे हैं, लेकिन जैसे के संगे मरमर से तराशे गए हों, है ना, तो इस किसम का, एक क्लैसिकल इनका पीर रहां की तस्वीरे बना रहे थे, वो इटली गए थे उससे पहले, और वहां जो उन्होंने स्कल्प्चर्स और पेंटिंग्स और सब कुछ देखा, उससे मुतासिर होकर फिर उन्होंने, और ये मैं आखरी तस्वीर अब दिखा रही हूं, आपको जाहर है के हजारों हैं, लेकिन ये चले एक और दिखा दूंगी, लेकिन ये अभी जो तस्वीर दिखा रही हूं, ये उनके बेटे पॉल की तस्वीर है, जो एक गधे पे बैठा हुआ है, ये बच्चा और गधा, और आप ये देखिए, कि जो एक एक बारीक जो ब्रश का स्ट्रोक है, तो जैसे पीछे जो घास है, उसी तरह से उसके गधे के जो बाल है, वो भी उसी तरह से आपको ब्रश के स्ट्रोक नजर आ रहे हैं, अच्छा, और मैं आपको ये आखरी तस्वीर दिखाती हूँ, एक मुरगे की, और ये देखिए, जब मुरगा जोर से बोलता है, बांग देता है, तो देखे के पिकासों ने कैसे बनाया है, उसकी जबान कैसे निकली हुई है, उसकी आखे कैसे रोल हो रही है, दोनों आखे उन्होंने एक ही तरफ बनाई है, और उसकी वो जो बड़ी सी दुम है पीछे, वो भी ऐसे बिलकुल जैसे तयार हो मुरगा अटैक करने को अगर कोई उसके सामने आया, तो बस खेर नहीं है उसकी, है ना, बिलकुल उसी तरह लगता है, ये एक और ये किताब के पीछे वैक कवर पे ये तस्वीर है, ये भी आप देख रहे हैं कि मुक्तलिफ सरकस के लोगों की तस्वीर है, तो पिकासो दुनिया के मशूर तरीन आर्ट तस्वीरे बनानी शुरू की और उनका कहना ये था कि जब तक वो स्किल आपको नहीं आता, तो आप अब्स्ट्रैक्शन की तरफ उसको यानि तजरीदी तस्वीर की तरफ नहीं जा सकते, ठीक है, तो सोच समझ कर सारी चीज़े होती हैं, और जिसमें जो फॉर्म्स हैं, ज तरफ प्रिकासो का, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप मजीद और आर्टिस्स के बारे में खुद जानेंगे, पढ़ेंगे, लेकिन आप तस्वीरे बनाना, मतला बन नहीं करेंगे, बनाते जाएए.